बिदिसा के कुरुबाई छेत्र के बरवाई और भाल ममोरा पंचायत में कॉंग्रेस का प्रदर्शन केंद्र सरकार के महगाई का पुतला किया दहन। नमस्कार मैं हून पमनूप आप देख रहे हैं दख़बरदार नूज। बिदिसा जिले के कुरुबाई में प्रदेस कांगरेस कमेटी के अध्यक्ष पूर्व मुखमंत्री कमलनाथ के आबाहन पर प्रदेश कॉंग्रेस के पूरू महा मंत्री सुभास बोहत एड़ बोकेट के नेत्रितों में भाल बमोरेवं बरवाई में केंद सरकार के द्वारा गय सिलिंडर मोले बृद्धी को लेकर कांग्रेस पार्टी द्वारा जंगी प्रदर्शन किया गया और दोनों ही पंचायतों में केंद सरकार द्वारा बढ़ाई गई महागाई का पुत्रा दहन करके भारत के प्रदान मंत्री नरेंद मोदी से गय सिलिंडर पसीख्र महागाई कम करने और बढ़े हुए दामों को वापस लेने की माग की इस अपसर्पसुभास बोहत द्वारा कहा गया कि भारत सरकार हुए अमत प्रदेश की राज सरकार महागाई बेतहासा बढ़ाने का कारे कर रही है जो लोगों के चूले जलना बंद हो गए है किसान दुकानदार व्यापारी कोई भी ऐसा वर्ग नहीं है जो महागाई के मा से अपने दिन चर्या नियमत चलाने से बंचितना हुआ हो विदिसा स्यासित सहले की रिपोर्ट बने रहें दखावर्दानियोज के साथ ओला है दोने उसा परवाई पनचायत और कि नरेंद्र मोधी की केंद्र सक्टार श्राप जो लसे ही में कर रही है कामर्सियल्स ऑर साड़े तीक सब्स रुपए अया और घ्रेलू गेस्सिलेंडर पर 50 रुपर प्रती गेस्सिलेंडर वड़ाएं इसके अलावा एसा कोल सक्षेतर नहीं है जहां राजापा की मोधी सरकार लगातार महंगाई ना बढ़ा रहेगी वो चरम सीमा पर लोगों का चीवन उभर कर दिया है हमने कुरवाई तैसिल के बरभाई और ठल्वामुरा पंचायत में नरेंद्र मोधी जी की केंद्र सरकार की महंगाई ग्रोजी नीतियों का उतला दहन किया है और नरेंद्र मोधी सहाथ से आगरह किया है कि जो जैस्सिलेंडर टीमटे अगातार पढ़ाई जा रही है उन कीमत को वापस नहीं लिया गया तो हम प्रदेश गांगरेस कमेटी के अध्यक आधरणी गमनाची के आभवान पर पुर्वाई तैसिल के हर्णाओं रिपंचायत में हम उतला दहन करेंगे और मैं इस बात को गर्व और गौरब से कहना चाहता हूं कि जो खार्तिय जिन्ता-पार जोजी नीतियों के साथ आज आज हर आदमी हर मजदूर जिसान भाई ब्यापारी छोटा में तूर अनुसुचित जाती जन जाती अल्पसंत्यक साथी पिछला परत के साथी लदाता हमारे साथ खड़े हो रहे हैं इसलिए केस जिलेंडर मोली व्रद्वी को भाजापा सरका आज हमको सच्काल करो आज ही वापस लेना थाई आज हमको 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 आज ह जुक लात अब कल की यह बात है मेहंगाई बढयाई है है